अस्सलाम वालेकुम दोस्तों तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ हैदराबादी दावतों में बनने वाली Chicken Dum Biryani की रेसिपी, जो मैं ज़्यादा क्वांटिटी में बना रही हूँ फ्रेंड्स, क्योंकि मेरे घर पर छोटा सा फंक्शन था तो मैंने फंक्शन में बनाया था Chicken Dum Biryani, मिर्चियों का सालन और डबल का मीठा और कुनाफा। तो यहाँ पर आज मैं आपके साथ Chicken Dum Biryani की रेसिपी शेयर कर रही हूँ फ्रेंड्स। अगर आपको रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को ज़रूर से like कीजिए और मेरे चैनल को ज़रूर से subscribe कर लीजिए। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर ली है आठ किलो चावल की मैं Chicken Dum Biryani बना रही हूँ। तो इसके लिए देखिए मैंने यहाँ पर ढाई किलो प्याज लेकर उसको स्लाइसेस में कट कर लिया है प्याज को। तो मैं यहाँ पर इसको फ्राई कर रही हूँ। तेल को मैंने पहले ही बहुत अच्छे से गर्म कर लिया था। अब मैं आधी आधी प्याज कर कर इसमें फ्राई कर लूँगी। तो देखिए मैंने यहाँ पर प्याज को आधे आधे कर कर फ्राई कर रही हूँ। तो प्याज अच्छी सी गोल्डन ब्राउन हो जानी चाहिए। सबसे पहले मैं प्याज को फ्राई कर कर रेडी कर रही हूँ यहाँ पर। तो देखिए फ्रेंड्स, मैं यहाँ पर इसको बड़े गैस पर पका रही हूँ क्योंकि ये ज़्यादा है ना, तो इसीलिए मैं इसको बड़े से चूल्हे पर पका रही हूँ। तो यहाँ पर सारी प्याज अच्छे से मैंने फ्राई कर ली है। तो इसको मैं एक बड़े से थाल में निकाल लूँगी प्याज को और खुला खुला कर लूँगी ताकि ये अच्छे से क्रिस्पी बनी रहे। तो देखिए यहाँ पर मैंने सारी प्याज को अच्छे से फ्राई कर लिया है। एक बड़ी सी थाल में मैंने इसको निकाल लिया है। अब हम इसको फैला देंगे और इसको छोड़ देंगे इसी तरीके से। तो चलिए अब हम गोश्त को मैरिनेट करेंगे। तो देखिए यहाँ पर मैंने Chicken ले लिया था। यहाँ पर मैंने आठ किलो Chicken लिया है, जिसको मैंने अच्छे से धोकर इसका सारा पानी निकाल लिया है। और जिस बर्तन में हमने बिरयानी बनाया है ना, उसी बर्तन में मैं इसको मैरिनेट कर रही हूँ। तो यहाँ पर देखिए मैं चार बड़े चम्मच इसमें नमक डाल रही हूँ। तो नमक यहाँ पर आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हैं। अब इसमें डाल लेंगे हम यहाँ पर haldi डाल लेंगे। तो दो चम्मच यहाँ पर मैं haldi डाल रही हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, जिसमें भी हमने बिरयानी बनाना है ना, उसी भगोने में हमने यहाँ पर Chicken को मैरिनेट करना है, क्योंकि हम इसको बाद में पलटाएंगे नहीं, इसी में हमने बिरयानी दम देनी है। तो इसके लिए मैं यही भगोने में इसको मैरिनेट कर रही हूँ। तो देखिए haldi डालने के बाद अब हम इसमें डाल लेंगे यहाँ पर Lal mirch powder. तो यहाँ पर तकरीबन मैं चार बड़े चम्मच Lal mirch powder डालूँगी। आप चम्मच देख सकते हैं। तो मैं इसके हिसाब से आठ किलो गोश्त है ना ये, तो मैं वो हिसाब से मिर्ची डाल रही हूँ। तो आप जितना ले रहे हैं ना, कम ज़्यादा हिसाब से मिर्ची डाल सकते हैं। अब देखिए अब हम इसमें डाल लेंगे adrak Lassen का paste. तो देखिए मैं यहाँ पर अपने अंदाजे से हाथ से ही यहाँ पर मैं adrak Lassen डाल रही हूँ। तो ये adrak Lassen है पाँच बड़े चम्मच। तो यहाँ पर adrak Lassen मैंने इसमें डाल लिया है। अब इसमें डाल लेंगे हम यहाँ पर khade masale। चार हरी इलायची डाल ली है मैंने, आठ से दस लौंग ले ली है और थोड़े से दालचीनी के टुकड़े ले लिए हैं और एक चम्मच शाही ज़ीरा लिया है। तो ये khade masale इसमें डाल लेंगे। अब डाल लेंगे इसमें यहाँ पर एक चम्मच मैंने ilaichi powder ले लिया है और आधा चम्मच zaifal javitri का पाउडर लिया है, तो ये भी डाल लेंगे हम इसमें। अब देखिए अब हमने इसमें डाल लेना है। यहाँ पर मैंने एक पैकेट पूरा Biryani masala ले लिया है, Chicken Biryani masala ही है, तो ये पूरा पैकेट इसमें डाल लूँगी मैं। तो देखिए पूरा Chicken Biryani masala की पैकेट डालने के बाद अब हमने इसमें डाल लेना है यहाँ पर ले लिया है मैंने हरा मसाला तो पाँच से छः मैंने साबित हरी मिर्च ले ली है और यहाँ पर पुदीना ले लिया है, बारीक कट कर लिया है इसको और hara dhania ले लिया है। तो ये सारा hara dhania Pudina हम इसमें डाल लेंगे क्योंकि अखनी में ही हम ये सारी चीज़ें अच्छी डालेंगे ना फ्रेंड्स तो अखनी में ना बहुत अच्छा टेस्ट आएगा क्योंकि हम यहाँ पर कच्चे गोश्त की बिरयानी बना रहे हैं, दम बिरयानी तो इसी तरीके से बनती है और ये अखनी में जितने मसाले हम अच्छे से डालेंगे ना तो उतने ज़्यादा टेस्टी हमारी बिरयानी बनेगी। तो यहाँ पर देखिए मैंने दो किलो दही इसमें डाल रही हूँ तो यहाँ पर मैं देख सकते हैं आप। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने दो किलो इसमें दही डाल लिया है। अब हम इसमें डाल लेंगे जो हमने प्याज को फ्राई कर लिया था ना, वो प्याज ले लेंगे हम। तो उससे पहले यहाँ पर देखिए मैंने तीन नींबू का नींबू ले लिए थे जिसका मैंने रस निकाल लिया था। तो तीन नींबू का रस मैंने इसमें डाल लिया है। तो नींबू का रस डालने के बाद देखिए यहाँ पर हमने जो प्याज को फ्राई कर लिया था ना, वो सारी प्याज को हमने हाथ से चूरते हुए इस तरीके से डाल लेना है। तो सारी प्याज को मैं डाल लूँगी फ्रेंड्स, थोड़ी सी बचा लेंगे क्योंकि हमने बाद में दम पर भी डालना होता है इसको, तो थोड़ी सी प्याज मैं इसमें बचा लूँगी। तो देखिए फ्रेंड्स, जब भी घर में छोटा मोटा फंक्शन होता है ना तो मैं इसी तरीके से या तो Chicken बिरयानी बना लेती हूँ या फिर दम का Chicken या ग्रीन Chicken या कोई भी ऐसा होता है ना, वो मैं ऐसे ही घर में, घर पर बना लेती हूँ। तो मैं इस बार Chicken dum biryani बना रही हूँ, तो इसकी रेसिपी मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। आप मुझे ज़रूर से बताइए कि आपको ये कैसी लगी कमेंट्स कर कर। तो देखिए, यह प्याज डालने के बाद अच्छे से मैं इसको पूरा मिक्स कर लूँगी। ये सारे मसालों को हमने क्या करना है, Chicken में बहुत अच्छे से मिला लेना है इस तरीके से। तो देखिए सारे मसालों को मैंने बहुत अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हमने यहाँ पर जो प्याज फ्राई कर ली थी ना, उसका तेल जो बच गया था ना, वो अखनी में हमने डाल लेना है। तो ये जो तेल डालेंगे ना, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा हमारी बिरयानी में फ्रेंड्स। तो ये तेल आप ज़रूर से डालिए। जब भी आप बिरयानी बनाएंगे ना तो प्याज फ्राई कर लेते हैं ना, जो तेल बच जाता है ना, वो अखनी में ज़रूर से डालिए। तो देखिए मैंने सारा तेल इसमें डाल लिया है। तो आपको कितना लगता है आप डाल सकते हैं तेल। तो तेल डालने के बाद देखिए सारे तेल को मैं अच्छे से गोश्त में इस तरीके से लगा लूँगी और इसको हम ढक कर रख लेंगे। तकरीबन दो घंटे के लिए मैं इसको रख रही हूँ। तो मेरे पास ज़्यादा टाइम नहीं है तो मैं इसको दो दो घंटे के लिए रख रही हूँ। अगर आपके पास टाइम ज़्यादा है तो आप तीन से चार घंटे रख सकते हैं। तो यहाँ पर दो घंटे तक अच्छे से हमारा Chicken मैरिनेट हो गया है। अब इसको पका लूँगी मैं। चावल को पकाने के लिए देखिए मैंने एक बड़ा सा भगोना ले लिया है जिसमें पानी डाल लिया है मैंने यहाँ पर। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप, मैंने घड़े से पानी, दो घड़े इसमें पानी डाल लिया है। तो ये इसको अच्छे से गर्म होने देंगे। तो पानी अच्छे से गर्म हो गया है यहाँ पर। इसमें डाल लेंगे हम कुछ khade garam masale। चार तेज़ पत्ता डाल लिया है मैंने, थोड़े से दालचीनी और थोड़ी सी यहाँ पर काली मिर्ची, एक बड़ा चम्मच शाही ज़ीरा, तीन बड़ी इलायची, तीन स्टार अनीस लिए है और छः से सात हरी इलायची ले लिया है, दस से बारह लौंग ले लिया है। तो ये सारे खड़े मसाले हम इसमें डाल लेंगे। तो देखिए अब हमने इसमें डाल लेना है यहाँ पर hara dhania और Pudina डाल लेंगे और साबित हरी मिर्ची डालेंगे पाँच से छः। तो यहाँ पर फ्रेंड्स मैं इसको बड़े चूल्हे पर पका रही हूँ। तो आप देख सकते हैं मैंने बड़े चूल्हे पर ये भगोना रख लिया है।
और फ्लेम को ऑन है यहाँ पर। पानी गर्म होने के बाद ये सारी चीज़ें मैं इसमें डाल रही हूँ। तो देखिए hara dhania और Pudina डालने के बाद इसमें मैंने डाल लिया है दो नींबू का रस डाल लिया है इसमें। अब हम इसमें डाल लेंगे तीन बड़े चम्मच तेल डाल लेंगे ताकि हमारे चावल अच्छे से खिले खिले बनेंगे फ्रेंड्स यहाँ पर। तो मैं आठ किलो चावल ले रही हूँ फ्रेंड्स यहाँ पर। तो मैंने पानी भी उसी हिसाब से डाल लिया है और यहाँ पर मैं नमक डालूँगी चावलों के हिसाब से। तो आठ किलो चावल के लिए मैं नमक यहाँ पर डाल रही हूँ अपने टेस्ट के हिसाब से। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर नमक डालने के बाद क्या करेंगे हम, अब इसको क्या करेंगे, अच्छे से पानी गर्म तो है लेकिन इसमें उबाल नहीं आया है अभी, तो इसको हम उबाल आने देंगे। यहाँ पर हाई फ्लेम पर पका रही हूँ मैं इसको। तो देखिए पानी में उबाल आने तक मैंने यहाँ पर एक घंटे के लिए आठ किलो चावल लिए है, बासमती चावल, जिसको मैंने भिगा कर रख लिया था और उसका सारा पानी निकाल लिया है मैंने। तो देखिए चावल का पानी निकालने के बाद पानी में अच्छे से बॉईल आ गया है यहाँ पर। तो ये सारे चावलों को हमने इसमें डाल लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स, मैं प्लेट से लेकर इसमें सारे चावल डाल रही हूँ। तो सारे चावलों को अच्छे से इसमें डालने के बाद, सारे चावल देखिए फ्रेंड्स डालने के बाद अब इसको एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद यहाँ पर मैं चावलों को पका लूँगी, तकरीबन सेवेंटी परसेंट पकने तक पका लेंगे हाई फ्लेम पर। तो देखिए फ्रेंड्स, जैसा कि मैं आपको बता रही थी कि मैं घर पर कोई भी इस तरह का छोटा मोटा फंक्शन होता है तो मैं इस तरह से डिशेस बना लेती हूँ। Red chicken, green chicken, Afghani chicken या कोई भी स्वीट होता है, जैसे कद्दू की खीर होती है, डबल का मीठा होता है, खुरबानी का मीठा होता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह फ्रेंड्स, मुझे सारी रेसिपीज़ आती है, सारी डिशेस बनाने आती है। तो आप मुझे कमेंट्स में बताइए फ्रेंड्स कि आपको कौन सी रेसिपी चाहिए, इंशाल्लाह मैं आपके साथ ज़रूर से शेयर करूँगी। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारे चावल अच्छे से पक गए हैं, सेवेंटी परसेंट तक मैंने इसको पका लिया है। तो देखिए मैं चावलों का पानी इस तरह से निकाल लूँगी। तो ये ज़्यादा क्वांटिटी के चावल है ना, तो इस तरह से मैं यहाँ पर चावल को निथार लूँगी, क्योंकि मैंने बड़ी सी छन्नी एक भगोने पर रख ली है और यहाँ पर मैं इस तरीके से सारे चावलों का पानी निकाल लूँगी। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर पानी निकालने के बाद अब जो हमने अखनी बना ली थी ना, वो अखनी में मैं क्या करूँगी, ये चावल डालते जाऊँगी। तो सबसे पहले मैं आधे चावल डालूँगी, क्योंकि मैं दो लेयर लगा रही हूँ इसके। तो आधे चावल मैं सबसे पहले इसमें डाल लूँगी। तो देखिए फ्रेंड्स, मैं डबल के मीठे की रेसिपी आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में शेयर करूँगी, क्योंकि मैं अगर इसके साथ ही अगर वीडियो बता देती है तो वीडियो ज़्यादा बड़ा हो जाता, तो इसके लिए मैं आपके साथ दूसरे इंशाल्लाह दूसरे वीडियो में डबल के मीठे की रेसिपी शेयर करूँगी। तो देखिए फ्रेंड्स, आधे चावल डालने के बाद इसके ऊपर से मैंने थोड़ा सा hara dhania, तली हुई प्याज, थोड़ा सा गरम मसाला और रेड येलो food colour और ऑरेंज food colour डाल लिया है। उसके बाद सारे चावल मैंने एक साथ डाल लिए हैं और इसको अच्छे से बराबर कर लिया है। इसके ऊपर से भी हम थोड़ा सा गरम मसाला डाल लेंगे और देखिए थोड़ा सा येलो food colour डाल लेंगे और यहाँ पर ऑरेंज food colour डाल लेंगे थोड़ा सा। तो मैंने नींबू के रस में इसको मिला लिया था food colors को, और थोड़ा सा hara dhania और Pudina डाल लेंगे इसके ऊपर से। और जो तली हुई प्याज हमने रख ली थी ना, वो मैंने पहले एक बार डाल ली है, अब फिर से एक बार डाल लेंगे। डालने के बाद देखिए फ्रेंड्स, अब हमने इसमें डाल लेना है अब यहाँ पर डाल लेंगे हम, ये देखिए मैंने यहाँ पर जो पानी निकाल लिया है ना हमने चावलों में का, वो पानी हम तीन से चार कप इसमें डाल लेंगे। तो ये अखनी हमारी अच्छे से पक भी जाएगी। अब देखिए इसमें डाल लेंगे हम थोड़ा सा दूध डाल लेंगे इसमें। अब इसमें डाल लेंगे तेल या घी, आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं यहाँ पर। तो देखिए मैंने थोड़ा सा तेल डाल लिया है इसके ऊपर। अब हम इसमें डाल लेंगे थोड़ा सा देसी घी, जिससे कि फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। अब इस पर डाल रही हूँ मैं थोड़े से गुलाब के पत्तियाँ डाल रही हूँ मैं। अब इसको हम रख लेंगे ढककर गैस पर। तो देखिए फ्रेंड्स, गैस पर मैंने रख लिया है इसको और इसके ऊपर एक वज़न रख लेंगे हम कुछ भी। और इसको मैं यहाँ पर क्या करूँगी, दस मिनट के लिए हाई फ्लेम पर और लो फ्लेम पर तीस मिनट के लिए छोड़ देंगे दम होने के लिए। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने इसको दस मिनट हाई फ्लेम पर छोड़ दिया था और लो फ्लेम पर तीस मिनट के लिए छोड़ दिया था। उसके बाद दस मिनट ऐसे ही छोड़ने के बाद फ्लेम बंद करने के बाद गैस से निकाल लिया है इसको हमने। तो यहाँ पर देख सकते हैं फ्रेंड्स आप चावल कितने खिले खिले बने हैं और ये बहुत ही मज़े की हमारी दम बिरयानी बनकर रेडी है फ्रेंड्स। और इतनी ज़्यादा मज़े की बनी थी ना ये, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनी थी। तो आप भी ना ज़रूर से ट्राई कीजिए इसको फ्रेंड्स। आप चाहे कम क्वांटिटी में ट्राई कीजिए आप इसको। अगर आपको एक किलो चावल की, दो किलो चावल की रेसिपी भी चाहिए बिरयानी की तो मुझे कमेंट्स में बताइए फ्रेंड्स, मैं आपके साथ ज़रूर से शेयर करूँगी। तो फ्रेंड्स मुझे बताइए आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा। तो अगर आपको मेरा ये रेसिपी, मेरा वीडियो पसंद आता है फ्रेंड्स तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर से subscribe कीजिए। तो इंशाल्लाह बहुत ही जल्द इसी तरह की कोई आसान और मज़ेदार रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करूँगी। तब तक के लिए दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।